अरवश्य चाहम रदिसन्नि विष्टोम अतस्वृतिर ज्ञानम पोहनम्च वेदेश सरवेई रहमेव विद्यो वेदान्त कृतवेद विदेव चाहम मैं किसान पुत्र हूँ और गाउं की स्कूल में छे तक पढ़ा हूँ और फिर भी भगवान की कृपा से 2013 से मैं अमदावाद IIM में हर साल लेक्षर देने को जाता हूँ मैंने साट साल पहले डाइमंड बिजनेस में वर्कर के तोर पर काम शरू किया था और आज साथ हजार लोगों का फैमिली मिलकर काम कर रहे है गुजरात के भाजपा के राज्यसवा सांसत गोविन धोलक्या सूरत के मशूर हीरा कारोबारी है हाल में उनका एक भाशन वाइरल हो रहा है गोविन धोलक्या उनके बच्चों का साथगी से पालन पोशन करने के लिए और करमचारियों को दिवाली में महेंगे उपहर देने के लिए जाने जाते है गोविन धोलक्या ने अपने परिवार के बच्चों के लिए कुछ नियम भी बनाए है गोविन धोलक या परिवार के बच्चों को आम लोगों की जीवन शैली सिखाने में विश्वास रखते हैं इसलिए आज भी वे परिवार के बच्चों को एक महिने की ट्रेनिंग के लिए भेजते हैं जिनमें उन्हें बहुत ही कम रकम दी जाती है और आगे उन्हें खुद ही संगर्ष करके कमाना पड़ता है हीरा उद्योग में राम कृष्ण डाइमन्स के चैर्मेन गोविन धोलक या अपनी कार्य पद्धती के लिए जाने जाते हैं उन्होंने बहुत ही कम उम्र में हीरा घिसने का काम शुरू किया और हीरा उद्योग में संगर्ष करके खुब नामना करमाई उनकी नेट वर्थ 4,800 करोड रुपे है राजसबा में गुजराद भाजपा के सबसे धनिक सांसद गोविन धोलक या ने कई सेवा कार्य भी किये है और उन्होंने राम मंदिर निर्मान में 11 करोड का दान भी दिया है हाल में राजसवा सांसर्द गुवेंडोलक या ने एक भाशन दिया है जिनकी कुप चर्चा हो रही है सुन्ये उन्होंने क्या कहा स्वर्वश्य चाहं रदिसन्नि विष्टो मतस्वृतिर ग्यान नम पोह नम्च वेदेच सरवे रहमे वविद्यो वेदान्त कृतवे दाविदेव चाहं सदन में उपस्थित सभी महनुभावों के रदय में विराजमान परमात्मा को नमन करके इच उच्छ सदन में आज में पहली बार मेर्या बोलने का प्रारंब कर रहा हूँ नमस्कार सबसे मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने बजेट पर मेरे को चर्शा में भाग लेने के लिए अवसार प्रदान किया है मैं किसान कुत्र हूँ और गाउं की स्कूल में छे तक पढ़ा हूँ और फिर भी भगवान की कृपा से 2013 से मैं अमदावाद IIM में हर साल लेक्षर देने को जाता हूँ मैंने साट साल पहले डाइमंड बिजनेस में वर्कर के तोर पर काम शरू किया था और आज साथ हजार लोगों का फैमिली मिलकर काम कर रहे है मानिय सभापती जी आपके माज्यम से में मानिय स्री नरेंद्रबाई मोदी जी के लगाता तुष्री बार देश के प्रदान मंत्री बनाने के लिए राष्ट की जनकता को धन्यवाद देता हूँ और मेरे जैसे सामाइन्य व्यक्ति को भारत की सबसे बड़ी पंचायत में पहुचाने के लिए उनको कोटी-कोटी बंदन करता हूँ मानिय सभापती जी मैं बजेट के बारे में अपने विचार सदन के सामने बड़ी निविनम्रता के साथ रख रखा हूँ मोधी सरकार ने बजेट 2024 में कई महत्व पूर्ण पहलों की और कदम बढ़ाये है जो भारकिय अर्थ विवस्था को और राष्ट को विक्सित एवं मजबूत करने में मदद करेगा महोदई इस पजेट में सेवा, सुशाशन और राष्ट कल्यान की प्रदान मंत्री श्री नरेंद्रबाई मोधी जी की द्रश्टी को महत्व पूर्ण रूप से उजागर किया गया है मन्य जभापती जी एक किसान और व्यापारी होने के नाते मैं यह कह सकता हूँ कि यह बजे भारत की आर्थिक रुद्धी और विकास की दिशा में महत्व पूर्ण कदम है हम सब जानते हैं कि वैश्वीक सुनित्या, सुनोत्या के बावजुद भी हमारे देश के अर्थतंत्र की मजबूती पर विश्वास जताया गया है इस बजेट में हर क्षेत्र की वृद्धी के लिए ध्यान दिया गया है इनफा स्क्षर से लेकर डिजिटल कनेक्टिविटी तक, कुरुशी क्षेत्र से लेकर शिक्ष्या के क्षेत्र तक हर क्षेत्र में निवेश की गती को तेजी दे जा रही है क्षेत्र में कोई भी हो, योजना ये बनी है, योजना ये बनी रही है, शरू हो रही है इस बजेट के माज्यम से सरकार ने भारत के भविश्य के लिए एक संतुलित द्रश्टी कोन परस्तूत किया है इसलिए मैं मान्य श्री नरेंद्र भाई, मोदी जी और वित मंत्री स्री मती निर्मला जी का आभार प्रगट करता हूँ माननिय सभापती जी मैं गुजराच और सूरत का रहने वाला हूँ इसलिए मैं आज गर्व से कहूंगा कि माननिय स्री नरेंद्र भाई मुदी जी के नित्रुतों वाली हमारी सरकार ने सूरत को समवार दिया है शहरी विकास और इंफास्ट्रक्सर में शहरों को एरपोर्ट, मेट्रो, रेल परियोजना और कहीं सारी सुवीदाओं के माज्यम से स्मार्ट शहर बनाने के लिए सरकार तेज गती से दोड़ रही है मानियस्री सभापती जी मैं विशेश रूप से सुरत में मेट्रो, रेल परियोजना की स्वईकृती के लिए सरकार को बदाई देना चाहता हूँ यह परियोजना न केवल शहर की याता यात व्यवस्था को सुदारने में मदद करेगी बलकि नागरीकों के जीवन को भी सुगम बनाएगी 40 किलो मीटर लंबी मेट्रो लाइन का निर्मान किया जा रहा है जो हमारे शहर के विकास में एक महत्वा पुर्णा कदम है मानियो सभापती जी मैं गर्व के साथ बताना चाहता हूँ कि 2014 में सुरत एरपोर्ट पर केवल 4 फ्लाइट आती थी जो आज 2024 में 34 फ्लाइट आती है सुरत को विश्वा के साथ जोडने के लिए मुदी जी ने सुरत एरपोर्ट को नया बना कर इंटरनेशनल का दरज्जा दिया है इसके लिए भी में सरकार का आबार व्यक्त करता हूँ सरकार के इस कदम से सुरत के व्यापार और परियतन को बढ़ावा मिला है विशेश रूप से बताना चाहता हूँ कि सुरत से दुबई शार जहां कि फ्लाइट शरू होने से सुरत शेहर को राष्टिय अंतर राष्टिय स्तर पर एक नवी पहचान मिली है भारत की पहली बुले ट्रेन जो बुंबई अमदावाद के बिश चलने वाली है उसमें सुरत को भी बहुत लाब मिलेगा दिल्ली और सुरत का सिक्स लेन हाइवे जो सुरत होकर बुजरता है उससे भी सुरत का विकास को बहुत फाइदा मिलेगा महोदई हीरा आभुशन व्यवसाई के एक प्रती निधी से रूप में सुरत डाइमंड बूर्ष की स्थापने के लिए मैं मोधी सरकार को विशेश रुख को बढ़ाई देना चाहता हूँ महोदई हीरा व्यवकार में विश्वका सबसे बड़ा केंद्र सुरत है सरकार की मदद से सुरत में डाइमंड बूर्ष कैस्टी भी का निर्मान किया गया है वो हमारे राष्ट के लिए बड़ी गर्व की बात है जो 67 लाख स्केर फुट का बांधकाम 4,500 ओफिसी विश्वकी सबसे बड़ी ओफिस बिल्दिंग मानविये सवापती जी मैं आपसे अनुमूती चाहता हूँ और आपके माज्यम से सदन के सभी मेरे साथियों को सूरत डाइमंड बूर्ष आने के लिए आमंत्रित करना चाहता हूँ सूरत डाइमंड बूर्ष रतनकलाकारों, व्यापारियों और विश्वके खरीदारों के लिए एक वन स्टॉप शॉप है और इसका उद्देश हिरा उद्दोक को एक सद के नीचे केंद्रित करके रोजगार एवं एक्सपोर्ड को बढ़ावा देने का और सूरत को विश्वस्तर पर एक महत्व पूर्ण व्यापारी केंद्र के रूप में स्थापित करना है सूरत को स्मार्ट सिटी के रूप में विक्षित करने के लिए सरकार द्वारा किये गए प्रयासों के लिए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ